स्टार्ट। हेलो, कैसे हैं आप सब लोग? बहुत दिन से मैं आपके आपसे मिला नहीं था। हम लोग बहुत दिन से भैया कुछ काम में आपके लिए ही कुछ बेनिफिशियल काम में लगे हुए थे। तो आज आप देख सकते हैं जैसे मेरे पीछे पहला लेक्चर आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड अर्थमेटिक का एक मिनी मॉक है जी। मिनी मॉक का मतलब क्या है? छोटे से क्वेश्चन हैं, ज़्यादा क्वेश्चन है, थोड़ी मात्रा में क्वेश्चन है, बीस क्वेश्चन है आपके, और बीस क्वेश्चन का एक छोटा सा सेट आपके सामने रखा गया है, उसे हम आगे लेके जाएंगे। अब जरा समझिएगा, सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले हम एक अपना एक मोटिवेशनल कोट कर लेते हैं, क्योंकि सकारात्मक विचार होने भैया पॉजिटिव वाइब्स रखनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जब हम पॉजिटिव वाइब्स रखेंगे तभी हम अपनी मंजिल की तरफ जा सकेंगे। जरा इसे समझिएगा, सक्सेस आपका, सॉरी, ये जो आपका सक्सेस है, सक्सेस की सबसे खास बात यह है कि वो मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है। यानी अगर आपको कभी भी अपनी जिंदगी में किसी भी कार्य में सक्सेस पानी है, सफलता अगर आप पाना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले मेहनत पर फोकस करना पड़ेगा। अगर आप अपने कार्य में मेहनत की नहीं कर सकते तो आप कभी भी अपने आप को सक्सेस नहीं कर सकते। ये मेरा वादा है कि आपके साथ हम पूरी तरीके से, पूरी की पूरी Nirmaan Classes की टीम आपके साथ हर तरीके से आपका support करेगी, पर उसके लिए सबसे पहले आपको खुद ब खुद अपनी मेहनत पे विश्वास करना पड़ेगा, अपने आप पर विश्वास करना पड़ेगा। अगर आप अपने आप पर विश्वास नहीं करोगे, अपनी मेहनत पर विश्वास नहीं करोगे, तो भैया ये तो आपको कभी भी मिलने वाली है नहीं। सक्सेस ही आपको, आपकी मेहनत ही आपको आपकी सक्सेस तक पहुंचाएगी। ठीक है जी, बिना किसी विलंब करते हुए आगे हम चलते हैं। पहले जरा एक बात समझिएगा, आज का जो मैंने टेस्ट रखा है, छोटा सा ही टेस्ट है आपका, ये सिर्फ और सिर्फ पहला क्वेश्चन आ गया, देखिए बीस क्वेश्चन है आपके, ठीक है जी। कुछ आप में इसका सिंप्लीफिकेशन रखा गया है आज मैंने, सिर्फ चार क्वेश्चन आपके सिंप्लीफिकेशन के हैं, और आपका डीआई का एक सेट रखा गया है चार क्वेश्चन का, और बाद में जो आपके हैं वर्ड प्रॉब्लम आपकी रखी गई, यानी जिन्हें हम लोग बोलते हैं अर्थमेटिक, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। बाकी जितने भी क्वेश्चन बच गए वो सारे आपके क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के। मिसलेनियस पार्ट रखा है, अलग अलग चैप्टर्स के रखे हैं, जिससे आपको और ज्यादा इंटरेस्ट आए और चीजें आपको क्लियरली समझ में आए और क्लियरली हो। अब जरा बात को समझिएगा, स्टार्ट करते हैं जी अपना। देखिए जरा, पहला क्वेश्चन है आपका। आज का जो मेरा मोटिव है आपको इस क्लास में लाने का, समझाने का, वो ये है कि देखो क्वेश्चन आप सब कर सकते हो, कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो आप नहीं कर सकते, जो आपको समझ में नहीं आएगा, या कुछ ऐसा नहीं है कि आपको टाइम लगेगा। मेन मुद्दा क्या होता है कि आपकी क्वेश्चन की अप्रोच क्या रहती है, आप किस क्वेश्चन को किस हिसाब से देखते हो कि कब करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। कब आप कहोगे सर कब करना चाहिए, एग्जाम में करना चाहिए। भाई कब का मेरा मतलब ये है, आपको एग्जाम में देखो हमें सौ में से सौ नंबर नहीं लाने। कोई बेवकूफ़ी होगा जो आपसे कहेगा कि भाई तू सौ में से सौ नंबर लिया और तेरा सिलेक्शन हो जाएगा। भाई सौ में से सौ नंबर लाने वाले का सिलेक्शन नहीं होता, जो सौ में सौ लाने की कोशिश करता है उसका नहीं होता। आपको कट ऑफ क्लियर करनी है, आपको पेपर को अटेम्प्ट करना आना चाहिए।
आपको ये नहीं है कि भाई कि मैं तो, और कोई भी कभी भी कोई क्वेश्चन को अपने ईगो पर नहीं लेना, आप ईगो पर ले लेंगे तो ईगो ही रह जाएगी और कुछ नहीं रहेगा। अब जैसे पहला ही क्वेश्चन है आपका ये कि भैया 5% ऑफ 280 plus 22.5% of 120 equal to question mark of 400, question mark percent of 400 plus 6.25% of 16। Simplification का क्वेश्चन है, बड़ा ही बेहतरीन क्वेश्चन है। अब देखना जरा, सारे मामला अप्रोच का है, इस अप्रोच को समझिएगा जरा। जैसे ये है 280 का 5% निकालना है, क्या आप ऐसे ही करोगे यार बच्चों की तरह कि 280 का पाँच बटा सौ निकाल लो और जो जो जीरो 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 कर देना वो आ जाएगा? नहीं, ऐसे नहीं सोचते भाई, ये सोचना गलत है, इस तरह से नहीं करा करते। 280 का 5% निकालना है, यानी आप मुझे एक बात बताइएगा कि 280 का 10% कितना होगा भाई? 28, 28 का आधा यानी 10 का आधा 5%, यानी ये आ गया आपका 14, ये आ गया आपका 14 प्लस 120 का 22.5%। एक बात बताइए, आप 120 का 22.5% निकालिए या 22.5 का 120% निकाले, एक ही बात है ना। क्यों कर रहे हो सर ऐसा? भाई इसलिए कर रहा हूं कि 22.5 का अगर 120% निकालूं, ये डायरेक्ट छह बटा पांच आ जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं रहेगी। 5 से काट दूंगा, ये जाएगा 4.5 में, ये आ जाएगा मेरा 27 और ये हो गया मेरा 14। इस साइड की पूरी की पूरी क्लियर। अब ये है क्वेश्चन मार्क, भाई आपको क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकालनी है। क्वेश्चन मार्क ऑफ 400% भाई जीरो जीरो कैंसिल, यानी ये हो गया फोर एक्स प्लस छह पॉइंट दो पांच परसेंट। जो मेरे से पढ़े हैं वो भाई अब पहले जानते हो, जो ऑफलाइन मेरे से पढ़ते हैं ऑनलाइन मेरे से कभी पढ़े होंगे कि छह पॉइंट दो पांच परसेंट आमिर सर का हमेशा रहता है कि भैया फ्रैक्शन पे काम करा जाए, इसे मैं छह से एक बटा चार कह सकता हूँ, छह से एक बटा चार कहने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, यानी छह से एक बटा चार साढ़े बारह बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्रैक्शन है, कई बार बता रखी है। एक बटा आठ यानी उसका आधा, एक बटा आठ का आधा एक बटा सोलह, यानी जी भैया जी अगर मैं इसे हटाऊंगा आपका ये हो जाएगा सिक्सटीन का वन बाई सिक्सटीन, यानी ये बच गया वन, तो ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस वन, तो फोर्टीन और twenty seven forty one minus one, यानी फोर एक्स इक्वल टू आपका आ गया फोर्टी, यानी एक्स यानी क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आपकी आ गई दस। क्लियर रहेगी कहानी, आसान क्वेश्चन था, कुछ नहीं था। ये ऑप्शन है आपका सी, सी आपका आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, देखिए जरा, देखिए जरा सेकंड क्वेश्चन है आपका 80% ऑफ 182.5 प्लस 62.5% ऑफ 80 प्लस 86% ऑफ 50। बड़ा ही बेहतरीन क्वेश्चन है। आज सिर्फ आपको समझाने की अप्रोच के लिए क्लास रखी गई है, कुछ ऐसा नहीं है कुछ नया सिखाऊंगा या कुछ वो करूंगा, सिर्फ समझाऊंगा कि किस तरह से आपको अप्रोच रखना है। अब ये क्वेश्चन है, देखिए जरा, अब यह है 80% ऑफ 182.5 यानी एक सौ बयासी दशमलव पांच का 80%, या तो भैया से इसका चार बटा पांच कर लो, कर सकते हो, आराम से कर सकते हो, या फिर एक और काम भी तो कर सकते हैं भैया हम इसका, क्यों ना हम इसे 180 प्लस 2.5 ऐसे कर लें, इसका 80 80 परसेंट निकाल, यानी 80 बटा सौ कर लिया जाए, और ये तो बड़ा आसान है। 62.5 का 88 भैया साढ़े बारह, दोबारा से बड़ी ही बेहतरीन फ्रैक्शन, एक बटा आठ, एक बटा आठ का पांच गुना साढ़े बासठ, यानी पांच बटा आठ गुना एट्टी एट कर लीजिएगा। अब छियासी परसेंट ऑफ फिफ्टी, भाई पचास का छियासी परसेंट निकालो या छियासी का पचास परसेंट निकालो, एक ही तो बात है, यानी ये आ जाएगा आपका प्लस फोर्टी थ्री, ये आ गया क्वेश्चन मार्क। अब देखो 180 का अस्सी परसेंट वन फोर्टी फोर, ढाई गुना अस्सी बटा सौ कीजिएगा, ढाई का अस्सी परसेंट आएगा दो, यानी ये आपका जी हो गया वन फोर्टी सिक्स, और ये आठ से ये कैंसिल आपका ग्यारह, यानी प्लस आप फिफ्टी फाइव, और जी आपका फोर्टी थ्री, छह और पांच ग्यारह तीन चौदह। अब जरा ऑप्शन की तरफ ध्यान दीजिएगा अपना, सिर्फ और सिर्फ आपका एक ही ऑप्शन है जो आपका जिसके लास्ट में फोर आ रहा है, यानी मुझे देखने की भी जरूरत नहीं है, 244 आपका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर कहानी है? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते देखिए जरा, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि दो क्वेश्चन स्टार्टिंग में मैंने सिंप्लीफिकेशन के रखे हैं, अब आ गया आपका अर्थमेटिक। क्वेश्चन बड़ा सिंपल है, समझिएगा, थोड़ा हट जाता हूँ, वो क्लियरली दिख जाए कि भैया अठहत्तर रुपए हैं टोटल, किसी के पास सेवेंटी एट रुपीज टोटल है और उसके पास फिफ्टी वन फिफ्टी सिक्स स्टूडेंट्स हैं और हर लड़के को अड़तीस पैसा मिलता है और हर लड़की को सेवेंटी सेवन पैसा मिलता है। तो आपसे पूछा गया है कि भैया कितने बॉयज हैं कितने गर्ल्स हैं, कैसे करेंगे बच्चों को, सॉरी क्वेश्चन पे चला गया। हाँ तो भैया कैसे कैसे करा जाए, क्या बच्चों की तरह करा जाए कि बच्चों की तरह क्या करेंगे भैया सेवेंटी एट है कि भैया आपको एक सौ उसमें बांट दीजिए, अलग से कर दीजिएगा, नहीं ऐसे नहीं होता। देखो जरा, एक मेथड होता है एलिगेशन का, बहुत डिटेल में समझना इसे, कुछ को पता है कुछ को नहीं पता होगा। एलिगेशन का जब भी आपको डिस्ट्रीब्यूशन के क्वेश्चन मिले और आपको ये लगे कि अब क्या करना चाहिए, तो भैया एलिगेशन लगाने की कोशिश करना। एलिगेशन की वैसे एक बहुत ही बेसिक सी कंडीशन है कि तीन एलिमेंट में लगता है, जो मीन मीन वैल्यू होती है, जो बीच वाली वैल्यू होती है, एक संख्या ऊपर होनी चाहिए, एक संख्या नीचे होनी चाहिए, ठीक है। हमेशा एलिगेशन पे आपको अपना फोकस रखना है अगर आपको अपना अर्थमेटिक यानी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड अच्छा रखना है। अब अगर बात करूं मैं आपसे कि भैया 78 है, मैंने आपसे क्या कहा, मीन वैल्यू यानी बीच की वैल्यू। अब देखना जरा, अगर मैं बात करता हूं मनी पर स्टूडेंट यानी एक बच्चे को कितना पैसा मिला होगा, भाई टोटल मनी कितनी है 78 रुपया, 78 पैसा, सॉरी अठहत्तर पैसे है, सॉरी अठहत्तर रुपया है। अगर अठहत्तर रुपया है, एक सौ छप्पन बच्चे हैं, यानी एवरेज की बात करूं मैं तो 50 पैसे ही तो मिले होंगे। इसे आप काटिएगा, एक से जाएगा दो, यानी वन बाई टू, आधा रुपया यानी 50 पैसे। अब आपके हर लड़के को मिलते हैं, बॉयज की बात करूं तो मिलते हैं 38 पैसे, और प्रत्येक लड़की को यानी हर लड़की को मिलते हैं 77 पैसे।
ऑन एन एवरेज की बात करूं, ऑन एन एवरेज कितना मिल रहा है सबको? 50 पैसा। एलिगेशन मार दीजिए, एलिगेशन देखिए, अगर 77 बड़ा है तो 50 छोटा है, अगर 50 बड़ा है तो 38 छोटा है। यानी अगर मैं बात करूं आपसे, यहां आ जाएगा 12 और इसकी बात करूं यह आ जाएगा 25, 77 50, सॉरी ये आ जाएगा आपका 77, ठीक है, 77 और 12। यानी अगर मैं बात करूं बॉयज मेरे कितने हैं? 27 हैं, गर्ल्स मेरी कितनी है? 12 है, यानी टोटल कितना है? 39 पॉइंट, ये है जी भैया मेरे 156। टोटल बच्चे आप कितने थे? 156 छात्रों के बीच बांटा गया था। अब आप इसे काट लीजिए, 13 से काट लीजिए, ये गया 3 बारी में, ये गया 12 बारी में, यानी एक पार्ट की वैल्यू यानी एक यूनिट की वैल्यू आ गई 4। आपसे पूछा गया है कि बॉयज बता दीजिए, गर्ल्स बता दीजिए, तो 27 चौके कर दीजिए, ये आ जाएगा 108, और ये 12 चौके कर दीजिए, ये आ जाएगा 48। यानी आपके बॉयज कितने हैं? 108 और गर्ल्स कितनी है? 48। ऑप्शन कहाँ मैच करा? अब देखो जरा, यहां पर एक ट्रिक, ट्रिक ली थोड़ा मैं समझना, पहले ही उसने उल्टा कर दिया है, 48 108, गलती ये मत कर दीजिएगा कि इस पे ऑप्शन मार्क कर देंगे, ये गलत है। डी ऑप्शन देखिए, इसी के हिसाब से पूछ रहा है लड़के लड़कियां उसी ऑर्डर में था, यानी डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। कहानी है, मजा आ रहा है, अच्छी चीजें लग रही हैं। देखो जरा, अब जरा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं भैया। बड़ा सा क्वेश्चन है, टॉपिक है भैया, देखो स्नेह एंड प्रिया, स्नेहा और प्रिया की बात हो रही है, पार्टनरशिप का क्वेश्चन है। जिन्हें थोड़ा बहुत भी कॉन्सेप्ट पता हो, जिन्होंने पहला थोड़ा बहुत भी पढ़ा हो, उन्हें यह पता होगा कि पार्टनरशिप टॉपिक एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जो भी आपके खास तौर पे पार्टनरशिप के जो क्वेश्चंस आते हैं वो बैंकिंग के एग्जाम में तो वैसे ज्यादा आते हैं, क्योंकि बैंकिंग का तो एक प्राइम टॉपिक है। पर ssc हो, चाहे रेलवे हो, चाहे आपका डिफेंस का एग्जाम हो, या आपके मैं क्या बात करूं एक्स वाई ग्रुप हो या कुछ भी हो, पार्टनरशिप का एक क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांसेस रहते हैं। अब अगर मैं बात करूं आपसे कि स्नेहा और प्रिया, एक और चीज है, सिर्फ पार्टनरशिप में आपसे तीन ही चीजों के बारे में बात करी जाती है, P into C into T. जिन्हें पता है उनके लिए तो बहुत बढ़िया, जिन्हें नहीं पता बता दूं। P stands for प्रॉफिट, यानी कुल कितना लाभ कमाया है। C stands for कैपिटल, यानी इनिशियल में उसने कितनी पूंजी निवेश करी थी, इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना था। And T stands for time. जो भी आपका लाभ है, जितना भी आपने पैसा का लाभ कमाया, प्रॉफिट कमाया, वो हमेशा का हमेशा ये इस पे डिपेंड करेगा कि आपने कितना पैसा निवेश करा है और कितने समय के लिए निवेश किया। और डिटेल में जब मैं आपको ये टॉपिक पढ़ाऊंगा तो और डिटेल में बताऊंगा, पर अभी मैं आपको सिर्फ इतना इसका ग्लांस दे देता हूं कि प्रॉफिट जितना भी होगा वो जितना आपने पैसा कमाया, सॉरी जितना आपने पैसा लगाया और जितने समय के लिए लगाया, ये सिर्फ और सिर्फ उस पर डिपेंड करेगा। दो पार्टनर थे, एक स्नेहा है।
और एक जी आपकी प्रिया है। Sneha and Priya. Sneha has started the business with Priya with initial investment of 15,000 and 18,000. अब जरा मुझे बात बताइएगा, अब देखो जरा, जिन्हें थोड़ा बहुत पता है उन्हें पता होगा कि भैया पंद्रह हजार लगा रहा है, अट्ठारह हजार लगा रहा है, तो ये कि जीरो क्यों लेने का, अपना फालतू में टाइम खराब करने का कि भाई जीरो जीरो कट तो जाएंगे ही ना, रेशो में बात कर रहे हो तो कट जाएंगे, तो पंद्रह हजार ना लेके मैं करता हूं पंद्रह लगाया, ठीक है जी। और, अ, प्रिया ने लगाया जी आपका अट्ठारह, एक रेशो ले लिया, ये लगाया अट्ठारह। कितने समय के लिए लगाया? एंड आफ्टर फोर मंथ्स, यानी भैया शुरुआत सब बढ़िया रही, चार महीने के बाद इन्हें लगा कुछ ना कुछ चेंज करना चाहिए, तो पंद्रह इन्होंने लगाया होगा चार महीने के लिए, इसने लगाया होगा चार महीने के लिए, दोनों ने चार चार महीने के लिए लगा दिया जी। फिर उसके बाद क्या हुआ है, after four month Sneha added three thousand while Priya withdraw three thousand, यानी स्नेहा ने तीन हजार रुपए और लगाए जबकि प्रिया ने तीन हजार रुपए खींच लिया। भाई पहले पंद्रह लगा रखे थे, अब यह गलती मत करना, सिर्फ तीन हजार से कर दो। अब पहले पंद्रह लगा रखे थे, स्नेहा ने तीन हजार और लगा दिया, यानी अब अट्ठारह लगाएगी जी, हाँ या ना। और प्रिया ने पहले अट्ठारह लगा रखे थे, अब पांच हजार, ओ सॉरी तीन हजार खींच लिया, यानी अट्ठारह माइनस तीन पंद्रह। ये चार महीने के लिए लगा रही है, वो अब कितने कितने समय के लिए लगाएगी भाई, वर्ष के अंत की बात है। यहां पे देखिए, if the end of the year, if at the end of the year, एक साल में बारह महीना, यानी चार महीना हो चुका था, आठ महीने और बचे, ये हो गए जी आठ महीने। कहानी क्लियर? अब काटा कैसे जाए, काटने के लिए पंद्रह चौके साठ पाठ मत करो, ये गलत बात है, ऐसे नहीं करा करते। अब देखो जरा, चार से ये गया दो, ये चार से गया दो, क्या करा सर आपने, मैंने चार कॉमन लिया, काट दिया। अब है, अब कुछ कट रहा है, हाँ जी, ये तीन से कट जाएगा, ये तीन से गया पांच, ये गया छह, ये गया छह, ये गया पांच, पांच दूनी दस, छह सोलह, छह दूनी बारह, पांच सत्रह। यानी जरा आप जरा मेरी कहानी को समझिएगा। अब टोटल जो आया, स्नेहा का शेयर है सत्रह और प्रिया का शेयर है सोलह, यानी अगर टोटल प्रॉफिट की बात कीजिएगा आया थर्टी थ्री पॉइंट। क्वेश्चन में कुछ था हमारे पास ऐसा, हाँ जी ये रहा, कुल लाभ नौ हजार दो सौ चालीस रुपया है, यानी टोटल जो प्रॉफिट मिला है वो मिला है नौ हजार दो सौ चालीस रुपए। यानी अगर मैं बात करूं तैंतीस पॉइंट, यहां समझा रहा हूं थोड़ा सा, हाँ जी, ये मिला है तैंतीस पॉइंट की वैल्यू है नौ हजार दो सौ चालीस। आपसे क्या पूछा गया था कि स्नेहा का हिस्सा ज्ञात कीजिए कि स्नेहा को टोटल पैसा कितना मिला, यानी जी आपसे पूछा गया था स्नेहा, हाँ सत्रह पॉइंट की बात करी गई थी, तो सत्रह पॉइंट की वैल्यू हो जाएगी नौ हजार दो सौ चालीस गुना सत्रह डिवाइड बाय तैंतीस। अब देखो तैंतीस एक बढ़िया नंबर है, पर तैंतीस एक अपने प्राइम नंबर को लेकर आता है। जब भी कोई आपको लगेगी प्राइम नंबर का मल्टीपल है, आप जब भी कैलकुलेशन किया कीजिए तो प्राइम नंबर के मल्टीपल है, प्राइम नंबर से काटने की कोशिश किया कीजिए, प्राइम नंबर से काटेंगे तो ज़्यादा आराम से आ जाएगा। अब देखिए जरा, ग्यारह से मैं काट दूं, ये गया तीन बारी में, और ग्यारह अट्ठे अठासी, चार, ये गया आठ सौ चालीस, और ये तीन से गया अट्ठाईस, यानी आपका जो आंसर आएगा ये आएगा आपका अट्ठाईस गुना सत्रह गुना दस, भाई दो सौ अस्सी बचा था, मैंने एक जीरो ले ली।
सॉरी थोड़ा टेक्निकल वो हुआ शायद, हाँ ये आ गया अट्ठाईस गुना सत्रह गुना दस। अब देखो इसे आप नॉर्मली मल्टीप्लाई कर सकते हो, कुछ ज़्यादा खतरनाक मल्टीप्लाई नहीं है। आप सत्रह के अट्ठाईस में मल्टीप्लाई करेंगे, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, ये गया छः, सत्रह दूनी चौंतीस और तेरह, ये आ गया चार हज़ार सात सौ साठ जी आपका आंसर है सही। बिल्कुल कहाँ गया ऑप्शन, ये रहा जी, ये आपका ऑप्शन है, बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही का सही आंसर है। ठीक है जी, अब जरा अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए टाइम एंड डिस्टेंस, बहुत से बच्चों को इससे डर लगता है, पहले मुझे भी लगता था, झूठ नहीं बोलूंगा। टाइम एंड डिस्टेंस एक ऐसा चैप्टर होता है जो बहुत से बच्चों को इससे डर लगता है, ये लगता है कि पता नहीं क्या ही चैप्टर है, समझ में नहीं आता। और भैया सही बता रहा हूँ, अगर मुझे तीन चैप्टर चूज करने हो एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो मैं सबसे ऊपर टाइम एंड डिस्टेंस रखूँ। कोई भी आपका एग्जाम हो, दो तीन क्वेश्चन आपको दे के ही जाएगा। चाल बराबर दूरी बटा समय, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको दे के ही जाएगा। ठीक है, अब जरा समझना, एक ये मेरा स्टूडेंट है रक्षित, बड़ा ही अजीब सा स्टूडेंट है, तो इसके बारे में ध्यान से सुनिए जरा। रक्षित अपने घर से इतनी स्पीड से गया, स्कूल गया और 6.5 किलोमीटर पर आवर से वापस आ गया। कुल मिलाकर उसने 480 मिनट लिया। ये ट्रांसलेशन में शायद थोड़ी गलती हो गई है, आता था या आती हो गया, इसको ध्यान मत दीजिएगा। आप देखिए जरा क्वेश्चन को समझिए कि भैया वो गया एक स्पीड से और वापस दूसरी स्पीड से आया और उसने जो टोटल टाइम लिया वो 480 मिनट का लिया। अगर मैं आपको इसे समझाऊं, देखिएगा जरा, ये उसका घर है होम, और ये जी उसका ऑफिस, ऑफिस है शायद स्कूल जहां भी जा रहा है, चलो ऑफिस समझ लेते हैं। होम से ऑफिस जा रहा है, स्पीड है उसकी स्टार्टिंग की साढ़े तीन किलोमीटर पर आवर, यानी जब वो स्कूल यानी ऑफिस जब जा रहा है तो वो साढ़े तीन किलोमीटर पर आवर से जा रहा है, भाई जल्दी जल्दी में जा रहा है। और जब वापस आ रहा है तो आ रहा है 6.5 किलोमीटर पर आवर से। डायरेक्शन से कोई फर्क नहीं पड़ता, उसे डिस्टेंस मत दीजिए। और मैंने मान लिया कि टोटल जो डिस्टेंस है वो आपकी डी है, दोनों यानी होम ऑफिस या, या ऑफिस लिख लो या आप स्कूल लिख सकते हैं, जो भी आपको सही लगे, जो वो डी डिस्टेंस की दूरी पर है। आप देखिएगा जरा, भाई गया तो बहुत तेज था, आया बड़ी मस्ती में, रक्षित है कुछ भी कर सकता है, बड़ी तेज गया था, आया बड़ी मस्ती में, घूमता घुमाता हुआ आया। अब जरा ध्यान दीजिएगा, अब टोटल टाइम कितना लिया है उसने, लिया है 480 मिनट का टाइम। अब समझिए जरा, अगर मैं कह दूं कि स्टार्टिंग में भी डी लिया होगा, आप सबने बचपन में भैया ये पढ़ा होगा, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, चाल बराबर दूरी बटा समय, सबने पढ़ा है, बचपन की गलती है ये, सबको मिलती है। स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, ये सबने पढ़ा है। डी है डिस्टेंस, कितना हो गया, चाल स्टार्टिंग में कितनी, 3.5, यानी आप यहां से लीजिएगा तो ये 3.5।
ये हो गया आपका 3.5 प्लस डिस्टेंस कीजिएगा और यहाँ हो गया ये 6.5। भाई टोटल टाइम यही तो हो गया। एक बार पहले डी कवर करा, फिर दोबारा डी कवर करा। अब क्या बात है, टाइम टोटल कितना लिया है, 480 मिनट, यानी ये मैं कह सकता हूं कि 8 घंटे हैं, साठ गुना आठ, आठ घंटे हैं। अब देखो ये पॉइंट पॉइंट है, ये पॉइंट हटाओगे तो हर जगह दस दस बढ़ेगा, यानी आप डायरेक्ट इसे यहां पर, ओ सॉरी, ये 10 बढ़ाइएगा, 10, हाँ ये सॉरी यही आएगा, ये आपका 10 आ गया यहाँ पर, आराम से यहाँ पर 10 ले सकते हो। ये 35 नहीं बचा, ये 35 बच गया, ये 65 बच गया, यहां से इसे काट दो, 2 से गया, ये गया 4, ये गया 5, 5 से काट दिया 7, ये गया 13, खत्म। 7 और 13 91, और ये हो गया 20 डी। फिर ये आपका बचा था D upon seven plus D upon thirteen equal to ये बच गया आपका 4। क्लियर कहानी है। अब इसे काटोगे ये आएगा आपका बीस डी बराबर इक्यानवे गुना चार, चार से काट दो ये गया 5, यानी डिस्टेंस कितनी आ गई इक्यानवे बटा पांच, यानी अट्ठारह दशमलव दो किलोमीटर, 18.2 किलोमीटर। क्या यही नहीं पूछा गया था कि घर और बीच की दूरी बताओ, स्कूल और घर के बीच की दूरी बताओ। क्लियरली एक ही ऑप्शन है सी, ये आ गया आपका। आसान क्वेश्चन है, आसिफ आसान रखे हैं, कुछ ज्यादा हार्ड नहीं रखे हैं, अलग अलग हिसाब से रखे हैं। देखिए जरा अगला चैप्टर। हाँ जी है मेंसुरेशन का क्वेश्चन, लेकिन हम इसे करेंगे रेशो से। मेंसुरेशन का क्वेश्चन है, एक रेक्टेंगल के बारे में बात करी गई है कि उसकी जो लेंथ है, जो उसकी ब्रेड्थ है, उसके बीच में जो अनुपात है वो आपका अनुपात तीन अनुपात दो है, और दोनों ही साइड्स को 2 मीटर से बढ़ा दिया गया, और जो लेंथ और ब्रेड्थ का जो रेशियो बन गया वो दस रेशियो सात बन गया। तो आपको ओरिजिनल रेक्टेंगल का एरिया निकालना है, find the original area of the rectangle square metres. अब देखिए जरा, नॉर्मली रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, एल इंटू बी, लंबाई गुना चौड़ाई, बचपन में पढ़ा था, कुछ नहीं है इसमें। यानी अगर मैं लेंथ की और उसकी बात करूं आपसे, देखिए जरा पहले रेशियो कितना था, अगर मैं लेंथ और ब्रेड्थ के आपके रेशियो की बात करता हूं, पहले आपका रेशियो था जी तीन अनुपात दो, तीन अनुपात दो, तीन अनुपात दो रेशियो था। अब क्या हुआ है, अब जी उसकी ल-, उसकी जो डायमेंशंस थी वो 2 मीटर बढ़-, बढ़ा दी गई, जिससे जो अब रेशियो बन गया वो बन गया दस अनुपात सात। अब मुझे एक बात बताओ, रेशियो का बिल्कुल बेसिक सी ट्रिक है जो आप लोगों ने पढ़ी भी होगी शायद, जो मेरे से पढ़े उन्होंने तो पढ़ी ही पढ़ी है, जिन्हें सीखनी है वो Nirmaan Classes में ज्वाइन आ जाना। तीन अनुपात दो है, दस अनुपात सात है। यो ये वाला जो आपका गैप होता है ये भाई जब दोनों जगह सेम चेंजेस आ रहे हो, चाहे लेंथ ब्रेड्थ हो चाहे एजेस हो, एजेस में तो हम डिटेल में करते हैं ऐसे, जब यहां पर जो गैप आ रहा होता है उस गैप को इक्वल करने की एक छोटी सी ट्रिक बता रखी है। वो ट्रिक क्या है भाई, जो यहां का डिफरेंस है उससे यहां मल्टीप्लाई, और जो यहां का डिफरेंस है उससे यहां मल्टीप्लाई।
अब यहाँ समझना इसे, ये हो जाएगा तीन तिया नौ, तीन दूनी छह, और ये हो जाएगा दस अनुपात सात। ये लेंथ होगी या आपकी होगी ब्रेड्थ। नौ दस छह सात, एक का डिफरेंस है, यानी एक का डिफरेंस है, कितनी बढ़ाई गई थी दोनों लेंथ? दो दो मीटर बढ़ाई गई थी, यानी एक पॉइंट की वैल्यू दो है। ओरिजिनल लेंथ कितनी आ गई भाई? दो नियम अट्ठारह और दो छिंग बारह, यानी लेंथ अट्ठारह थी जी और ब्रेड्थ जो थी आपकी बारह थी। अब आपसे एरिया पूछा गया था, एरिया की अगर मैं बात करता हूं, सबको पता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, यानी अट्ठारह गुना बारह, अट्ठारह गुना बारह, छह गुना तीन, छह गुना दो, यानी छह का स्क्वायर बन गया और एक छह, यानी छह का क्यूब बन गया। ये हो जाएगा आपका 216 मीटर स्क्वायर, यानी 216 स्क्वायर मीटर, ये रहा आपका आंसर। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, मेरा फेवरेट डीआई। अब देखिए जरा, ssc हो, bank हो, रेलवे हो, डिफेंस हो, यहाँ तक कि तुम्हारा कोई भी एग्जाम हो, इन शॉर्ट सब में ये है भाई डीआई। छोटा सा डीआई है वैसे तो, ज़्यादा हार्ड नहीं है। डीआई आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मैं आपके एग्जाम्स की बात करूं, देखो सीईटी लगेगा आज नहीं, इस साल ही लगेगा, अगले साल लगेगा, लगेगा तो है ही। अब यूपी के पीईटी की बात करूँ, जो यूपी में हुआ है, यूपी के पीईटी में ये पंद्रह से बीस नंबर का टॉपिक आया है। अब देखिए जरा, पंद्रह से बीस नंबर की वेटेज बहुत ज़्यादा होती है। तो डीआई आपको अगर देखना है तो कुछ तो यहाँ पढ़ाया ही जाएगा, बाकी अपने ऐप पर भी आपको क्लासेस मिल जाएंगी, फ्री फ्री तो कुछ फ्री होंगी, कुछ पेड होंगी। तो जरा पहले डीआई को सॉल्व करने से पहले हमें डीआई के बारे में पता होना जरूरी है कि डीआई में कहा क्या गया है। डीआई बहुत टाइप के होते हैं, बार ग्राफ होता है, लाइन ग्राफ होता है, टेबल वगैरह। अगर मैं बार की बात करूं, ये जो आपके सामने डीआई है ये एक बार ग्राफ का है। देखो बड़ी बड़ी सी बिल्डिंग्स दिख रही है, ये बड़ी बड़ी सी बिल्डिंग्स दिख रही है। अब ये बिल्डिंग्स में आपको कुछ ना कुछ समझाने के लिए कहा गया। अगर मैं आपसे ये बात करता हूं, देखिए अगर आप कलर विजिबल हो रहे होंगे, एक कलर है आपका ग्रे शेड का, एक कलर है आपका येलो शेड का और एक कलर है आपका ब्लू शेड का। तीन तरह के कलर आपको दिखाए गए हैं। यहां पर तो बेसिक के हिसाब से आपको बता दिया गया है कि कौन सी क्वांटिटी कितने कितनी है। ठीक है जी, आपको बेसिक यहां पर क्वांटिटीज बता दी गई है। अगर सबसे पहले जैसे सबसे यहां पर ये वाली जो शेड है, समझा इसलिए रहा हूं, क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं करा करते कभी भी। ये आपके अंडर ग्रेजुएट्स को लेकर है, जो ग्रे शेड है वो आपकी अंडर ग्रेजुएट्स को लेकर बता रही है, और ये जो आपकी येलो वाली शेड है ये आपकी ग्रेजुएट्स को बता रही है, और ये जो आपकी ब्लू वाली शेड है ये आपके पोस्ट ग्रेजुएट्स के बारे में। तीनों को डिटेल में बताया गया है। जैसे मैं फॉर एग्जांपल क्यू की बात करता हूं तो भैया क्यू में, क्यू एक कॉलेज है, क्यू कॉलेज में कितने पोस्ट ग्रेजुएट हैं? साढ़े सात सौ आपके पोस्ट ग्रेजुएट क्यू में है। अगर मैं बात करूं ग्रेजुएट कितने हैं तो ग्यारह सौ आपके ग्रेजुएट है। अगर मैं आपसे बात करूं अंडर ग्रेजुएट कितने हैं तो साढ़े नौ सौ आपके अंडर ग्रेजुएट। ठीक है जी, ये था ऐसे पूरा समझाने के लिए। आप जब भी कभी डीआई करें दो मिनट एक मिनट निकाल के उसे पढ़ लो, उसमें कहा क्या गया है, आंसर क्वेश्चन मत मारना, गलती कर दोगे। अब देखो जरा क्वेश्चन देखते हैं।
पहला क्वेश्चन है इसका, what is the average number of post graduates employed in the all the banks together? यानी भैया हाँ ग्रेजुएट्स का पूछा गया है, ठीक है, कि चार कॉलेज हैं आपके पास, पी क्यू आर, सॉरी चार बैंक्स हैं आपके पास, चार बैंक्स में पी क्यू आर एस में एवरेज आपके ग्रेजुएट कितने हैं, ग्रेजुएट कितने हैं? ग्रेजुएट भैया बीच वाला कॉलम है, यानी इनके बारे में बात करी गई है। अब देखो ना जोड़ने का तरीका, ऐसे मत जोड़ा करो कि मैं पहले सबको लिख लूं, लिख के नहीं जोड़ा करते, मैं सबको पहले अलग अलग लिख लूं, ऐसे नहीं जोड़ा करते। अच्छा इसमें बोलता है average number of post graduate पूछे गए, तो पोस्ट ग्रेजुएट वर्ड आया आपके लिए, हम्म, आपका वर्ड आया पोस्ट ग्रेजुएट, और सारे ही बैंक्स के बारे में। पोस्ट ग्रेजुएट कौन से हैं भाई? ये वाले आप, ब्लू वाला जो नंबर है वो आपका पोस्ट ग्रेजुएट है, यानी ये वाला, ये वर्ड्स आपके सारे पोस्ट ग्रेजुएट। कैसे यूज करा जाए इसे भैया? बारह सौ, साढ़े सात सौ, पंद्रह सौ और अट्ठारह सौ, ऊपर ऊपर से करने की कोशिश करो, पेयर बनाने की कोशिश करो। अट्ठारह और बारह तीन हजार, तीन हजार और पंद्रह पैंतालीस सौ, पैंतालीस सौ और साढ़े सात सौ, एवरेज जी सम आ गया जी बावन सौ पचास। क्लियर कहानी? सबका एवरेज पूछा था, टोटल कितना है? एक दो तीन चार, चार से डिवाइड मार दो, बावन सौ डिवाइड बाई चार तेरह सौ, पचास डिवाइड बाई चार बारह पॉइंट पाँच, आंसर आएगा तेरह बारह पॉइंट पाँच। कौन सा ऑप्शन है जी? सी ऑप्शन है। खत्म। अगली स्लाइड देखते हैं। The difference between graduates and undergraduates employed in the bank are forms what percent of the total number of people employed in that, that bank. यानी आर में जो ग्रेजुएट्स और अंडर ग्रेजुएट का डिफरेंस, आर कहाँ है जी? ये रहा, ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट, यानी ये 300 और 600, यानी 300 का जो डिफरेंस है, तो पहले भाई 300 का डिफरेंस आएगा आराम से। आर की बात करूं 600 और 300 में 300 का डिफरेंस आएगा, वो कितना परसेंट है ये बात ध्यान से समझिएगा। परसेंटेज का जब डीआई करते हैं तीन चीजें बता रखी हैं कि या तो परसेंटेज पूछेगा, या ये पूछेगा मोर, या पूछेगा लेस। जब परसेंटेज की बात करेंगे यानी नॉर्मल पूछा गया है, कम ज्यादा नहीं पूछा गया, इसमें सिर्फ नॉर्मल पूछा गया है कि ये कितना परसेंटेज फॉर्म करता है। Bank R forms what percent of total number of people employed in that bank, यानी आर में टोटल कितना है, पंद्रह और छह इक्कीस और तीन चौबीस, चौबीस सौ टोटल है। ये गया, ये गया, क्या आ गया एक बटा आठ, एक बटा आठ किसकी फ्रैक्शन होती है बता रखी है, अभी बहुत बार डिस्कस हो गया ये तो, ये आ जाएगा साढ़े बारह। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सभी बैंकों में कार्यरत स्नातकों की संख्या एक साथ में सभी बैंकों में कार्यरत स्नातकों की, ये थोड़ा गलत लिख रखा है english, हिंदी में गलत है। The number of under graduates employed in all the banks, under graduate in all the banks, यानी सभी में अंडर ग्रेजुएट, ये आपके ऊपर वाली वैल्यू है भाई, क्लियर, सारे जोड़ सकते हैं आराम से। Is how much more than the number of graduates in employed all the bank together, यानी सब में अंडर ग्रेजुएट गिन लीजिए। देखिए जरा, ये साढ़े नौ सौ वाला है, अगर आपको लगता है कि कैलकुलेशन बहुत अच्छी है तो भी ऐसे, ऐसे मत करना, पहले आप अपने पेयर्स बनाने की कोशिश करो। आठ सौ और तीन सौ, ग्यारह सौ और पच्चीस सौ, छत्तीस सौ, छत्तीस सौ और नौ सौ पचास अभी जोड़े थे, ये आपके आगे पैंतालीस पचास।
ये कौन आ गए जी? आपके अंडर ग्रेजुएट्स, यानी टोटल अंडर ग्रेजुएट्स कितना कितना है जी? पैंतालीस पचास है। दोबारा जोड़ लीजिए एक बार, ग्यारह और पच्चीस छत्तीस और नौ पैंतालीस पचास। ये हो गए अंडर ग्रेजुएट। आपसे पूछेंगे ग्रेजुएट्स, यानी बीच वाले वैल्यू है भाई, ये तो आपका ग्रेजुएट बता रहा है, येलो ही आपका ग्रेजुएट बता रहा है। Employed in all the banks to graduate के बाद चौदह और ग्यारह पच्चीस और छह इकतीस और सात अड़तीस पचास, यानी जो आपके ग्रेजुएट्स हैं वो हैं आपके अड़तीस। डिफरेंस कीजिएगा, अड़तीस और सात, सात सौ का आपका आंसर। क्लियर है? देखिए जरा, देखो जरा डीआई के बारे में बात समझना। डीआई में आपको जी मैं चार चार ही क्वेश्चन कर रहा हूँ इसमें, क्योंकि पहला ही सेट है, आगे आगे अपन लोग लेवल बढ़ाएंगे। क्या होता है डीआई में, एक क्वेश्चन ऐसा आता है जो आपको हिलाता है। हिलाने का मतलब क्या है? हिलाने का मतलब यह है कि भाई आपको एक क्वेश्चन ऐसा होगा कि जो सोचोगे या करूं या ना करूं, और उसी क्वेश्चन को सबसे लास्ट में करना चाहिए। जैसे अगर इस क्वेश्चन की मैं बात करूं कि bank पी है, देखो सबसे पहले बात तो ये पी के बारे में बात करी गई है। पी के बारे में क्या बात करेगी, पोस्ट ग्रेजुएट को इतना बढ़ा दिया और ग्रेजुएट को इतना बढ़ा दिया और अंडर ग्रेजुएट को इतना बढ़ा दिया। अब जरा बात समझना, तीन चीजें हैं, पोस्ट ग्रेजुएट है, अंडर ग्रेजुएट है और ग्रेजुएट है। अब उन्हें बढ़ाने के बाद आपसे पूछा गया what will be the increase in total number of employees in that bank. कुछ लोग क्या करेंगे जिन्हें थोड़ी सी कमी होगी इसमें, वो पहले पी के स्टार्टिंग वाले काउंट करेंगे कि पी में स्टार्टिंग में पहले कितने थे और इतना इतना बढ़ रहा है, अलग अलग में जोड़ के और अपना आंसर कर देंगे। ऐसे नहीं करा करते भाई, ये गलत है। अप्रोच क्या रखते हैं देखो जरा, सबसे पहले बात करता हूं मैं आपको the number of post graduates. अब पोस्ट ग्रेजुएट्स की बात करी गई है, पी में पोस्ट ग्रेजुएट कितना है बारह सौ। बारह सौ में पंद्रह परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ है, यानी आप बारह सौ का अगर पंद्रह परसेंट निकाल रहे हो, ये आपका वन एट्टी आएगा। पोस्ट ग्रेजुएट आपके वन एट्टी बढ़ गए। ग्रेजुएट्स की अगर इन्होंने बात करी है जी, इंक्रीज्ड बाय बारह परसेंट, यानी जो आपके ग्रेजुएट्स हैं वो आपके चौदह सौ का बारह परसेंट बढ़ा है। ये निकाल दीजिए भाई, चौदह गुना बारह बड़ा आसान है आपका, चौदह दूनी अट्ठाईस और ये दो, चौदह दूनी एक सौ अड़सठ, यानी एक सौ अड़सठ बच्चे ग्रेजुएशन में बढ़े हैं। लास्ट है आपका अंडर ग्रेजुएट, अंडर ग्रेजुएट के थर्टी थ्री परसेंट बढ़े, यानी अंडर ग्रेजुएट की अगर मैं बात करूं आठ सौ का तैंतीस परसेंट बढ़ा है जी। अब देखो आठ सौ का तैंतीस, आठ गुना तैंतीस कर सकते हो, तैंतीस दूनी तैंतीस चौके एक सौ बत्तीस दूनी दो सौ चौंसठ। रोहित शर्मा का हाईएस्ट स्कोर, बढ़िया डाटा है भाई। अब देखिए जरा, यही तो इंक्रीमेंट आया है ना बस, बाकी तो कोई इंक्रीमेंट नहीं आया ना। पहले वाला तो कुछ नहीं चल रहा था, आप इन सबको जोड़ दीजिए, आठ चार बारह, हाँ सॉरी आठ और चार बारह और ये सौ तीन सौ, ये आएगा जी छः सौ बारह। जोड़ लीजिए, कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं है, मैंने ऊपर ऊपर से जोड़ दिया, यानी जो आंसर आएगा वो आएगा आपका छः सौ बारह। ये आपका कंप्लीट होता है डीआई का सेट। डीआई के सेट में हम क्या समझे, कुछ क्वेश्चन तो होंगे इसमें बिल्कुल ही हलवा, दो ही क्वेश्चन, दो ही टॉपिक आने हैं, परसेंटेज, रेशियो एंड एवरेज। इन तीनों टॉपिक को यूज कीजिए तो आपका काम आराम से चलता रहेगा। अब देखिए जरा अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
ये आ गया जी हमारा एक और अर्थमेटिक का क्वेश्चन, एलिगेशन का क्वेश्चन है। देखो इसे कभी भी, अभी हमारा आधा ही सेशन हुआ, दस ही क्वेश्चन हुए हैं, आराम से आगे देखते रहो, पूरा सेशन देखना, बहुत कुछ नया सीखोगे, ये मेरी गारंटी है। नया ही सीखोगे, कुछ पुराना ऐसा नहीं होगा कि जो तुमने पढ़ रखा हो उसे पढ़ाया जा रहा हो। अब इसमें क्या है, चावल दो तरह के होते हैं। <laughs> चावल दो तरह के होते हैं, there are two types of rice costing at 37 and 63, 60 KG of first type and 96 KG of second type are mixed together, find the price of final mixture. यानी दो तरह के चावल थे, उन्हें आपस में मिलाया गया और आपसे अलग-अलग करके ये पूछ लिया गया है कि इतनी इतनी क्वांटिटी में अगर मिलाया जाए तो जो मिश्रण है उसका मूल्य क्या है। जरा बात को समझिए। इसे भैया एक बात तो ध्यान से समझो, पहले तो इसे है ना पूरा गुणा भाग मत करना, इसमें पूरा गुणा भाग मत करना कि सैंतीस गुना तिरसठ कर रहे हो या वैसे कर रहे हो, ऐसे ना करके। अब देखना जरा, दो तरह के चावल हैं, दो तरह के चावल हैं, फर्स्ट एंड सेकंड। अब एक चावल की जो कॉस्ट है वो है आपकी थर्टी सेवन रुपीज पर केजी, यानी ये सैंतीस रुपए का है, और जो दूसरी कॉस्ट है वो है सिक्सटी थ्री रुपीज पर केजी। भाई एक चावल की जो कॉस्ट प्राइस है यानी जो क्रय मूल्य है वो है सैंतीस रुपए प्रति किलो, और दूसरे वाले का जो क्रय मूल्य है वो है तिरसठ रुपए प्रति किलो। एलिगेशन ही मारूँगा हमेशा, चाहे कुछ हो जा। इस तरह के क्वेश्चन कभी भी आएँगे एलिगेशन से ही करोगे, अन्यथा नहीं करोगे। बुरा लगे अच्छा लगे, सच्चाई बात है। एलिगेशन से ही करोगे तो ज़्यादा सही तरीके से कर पाओगे, नहीं करोगे तो भैया गुणा भाग में रह जाओगे। सैंतीस गुना तिरसठ करते रहना, हो जाए तो मुझे भी बता देना। एग्जाम बीस मिनट में, बीस मिनट में काउंट करना हो भाई, पैंतीस क्वेश्चन आवे, अच्छा लगे बुरा लगे तुम्हें। पहली बार के साठ किलो हैं। ये जो मिश्रण वाला वैल्यू है आपको अभी बताया कि ये होती है एक मीन वैल्यू, एवरेज वैल्यू। अब देखना जरा, पहली प्रकार के साठ किलो हैं, दूसरी प्रकार के छियानवे किलो हैं। यानी पहली प्रकार का जो साठ किलो है, यानी अगर मैं यहां बात करूं, यहां पे सिक्सटी रहा होगा और यहां पर रहा होगा नाइन्टी सिक्स। अगर मैं इसका रेशो बनाऊं तो रेशो क्या बनेगा भाई, ये आ जाएगा पांच और ये आ जाएगा आठ, यानी पांच आठ का रेशो आएगा, पांच आठ का रेशो आएगा। ठीक है जी, साठ छियानवे पांच आठ का रेशो रहेगा। अब देखो जरा एलिगेशन मारने में इसमें ट्रिक क्या यूज करते हैं, जो यहां का डिफरेंस है उसे इस रेशो में तोड़ दीजिए। सैंतीस तिरसठ का डिफरेंस है छब्बीस, पांच आठ के रेशो में तोड़िएगा तो तेरह, तेरह की वैल्यू ये आ जाएगा दस और ये आ जाएगा सोलह। रेशो में सब आराम से तोड़ सकते हो। पांच आठ तेरह, तेरह पार्ट की वैल्यू ट्वेंटी सिक्स है तो एक की वैल्यू दो, दो पंजे दस, सोलह, यानी ये आपका आ जाएगा दस और ये आ जाएगा आपका सोलह। सैंतीस में सोलह जोड़ लो तो भी तिरपन आएगा, तिरसठ में से दस घटा दो तो भी तिरपन ही आएगा, यानी एलिगेशन की प्रॉपर्टी भी फिक्स हो गई और काम में चल गया, आ गया आंसर फिफ्टी थ्री। यही आपका आंसर है और यही हमारा ऑप्शन है। कौन सा ऑप्शन है जी? ऑप्शन आपका नंबर बी, ये आपका आंसर है। कभी भी आप इसे वैसे नहीं करोगे, कभी भी आप इसे वैसे नहीं करेंगे कि आप सैंतीस गुना साठ करें और आप तिरसठ गुना छियानवे करें। तिरसठ गुना छियानवे एक अच्छी खासी मल्टीप्लिकेशन होती है, बहुत टाइम लेती है। आगे चलते हैं जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। हाँ जी, एज का क्वेश्चन है। जैसा आपका टाइम एंड डिस्टेंस इंपॉर्टेंट है वैसे आपका एज है। यहाँ तक कि अगर आपको स्टेट एग्जाम भी दे रहे हो ना तो उसमें भी आपको भैया एज का एक क्वेश्चन मिल जाएगा। यहाँ तक कि कभी कभी तो रीजनिंग में भी मिल जाता है। देखिए जरा क्या बात है। साहिल और विनय की बात करी गई है। विनय और विनय की वर्तमान आयु का अनुपात है सात आठ, छह वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात सत्रह उन्नीस हो जाएगा। प्रियांशु की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। यदि अच्छा इतना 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 हो, बढ़िया सा क्वेश्चन है। देखो अभी एक ट्रिक बताई थी रेशो की, वही यहाँ पर यूज होगी। इसका पूरा का पूरा बेसिक है। सा-, साहिल विनय, दो ही बंदे हैं भाई, साहिल और विनय के बारे में बात करी गई। प्रेजेंट की बात करी गई है और कुछ टाइम बाद की बात करी गई। प्रेजेंट में कितना है जी रेशियो? सात अनुपात आठ। छह वर्ष बाद यानी after six years, after six years क्या हो जाएगा जी, उनकी आयु का अनुपात सत्रह उन्नीस हो जाएगा। यानी अगर मैं बात करूं आपसे, मैंने आपसे यही कहा था कि ये डिफरेंस आपको हमेशा ध्यान रखना कि सात सत्रह के बीच का डिफरेंस क्या है, आठ उन्नीस के बीच का डिफरेंस। अब सात सत्रह की अगर मैं बात कर दूं आपसे तो यहां पर तो दस का डिफरेंस है और आठ उन्नीस में भाई ग्यारह का डिफरेंस है। तो दोनों साइड, अच्छा एक बात बताओ, अगर छह साल इसकी उम्र बड़ी होगी साहिल की, क्या विनय की छह साल नहीं बड़ी होगी? ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि एक की एज बढ़ जाए दूसरे की एज ना बढ़े। तो दोनों में ये गैप बराबर होना बहुत जरूरी था। अब इसे बराबर करने के लिए अपनी छोटी सी वही ट्रिक भाई, सत्रह उन्नीस का डिफरेंस दो, सात आठ का डिफरेंस एक, यानी यहां पर अगर साहिल और विनय को मुझे सही तरीके से करना है, दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, और ये सेवनटीन और ये नाइनटीन। अब जरा मेरी बात सुनिएगा, आप कहोगे सर ये कर क्यों रहे हो भाई, रेशो भी नहीं खराब हुआ और आंसर भी आएगा। सात आठ का रेशो था, चौदह सोलह में सात आठ का रेशो रहता है। अगर आप कोई भी रेशो लीजिएगा उसमें किसी एक ही नंबर से ओ, एक ही नंबर से आप मल्टीप्लाई करते हैं तो रेशो में कोई फर्क नहीं पड़ता। अब देखिए चौदह सोलह सत्रह उन्नीस, यानी गैप यहाँ पर तीन का आ गया और सेम गैप यहाँ पर भी तीन का आ गया, यानी तीन पार्ट की वैल्यू क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितने साल के बाद की बात थी, छह की, यानी एक पार्ट की वैल्यू हो गई दो। तो प्रेजेंट की बात करूं, साहिल की प्रेजेंट की एज 28 आ जाइएगा और ये 32 आ जाएगी। क्लियर बात, यानी प्रेजेंट में साहिल 28 है और विनय 32 है। अब देखिए जरा, प्रियांशी की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। यदि प्रियांशी की आयु चार साल के बाद विनय की आयु से इतना अधिक है, विनय कितने का है, बत्तीस का है, चार साल बाद कितने का होगा भाई, यही समझा रहा हूं जरा यहां समझिएगा। चार साल बाद कितने का होगा, बत्तीस और चार छत्तीस का हो जाएगा। अब छत्तीस का हो जाएगा। प्रियांशी की जो आयु है विनय की चार साल के बाद की आयु से इतनी अधिक है, यानी अगर मुझे प्रियांशी की एज निकालनी है छत्तीस से बाईस से ही दो बटा नौ प्रतिशत, ग्यारह से ही एक बटा नौ प्रतिशत होता है जी, एक बटा नौ। बाईस से ही दो बटा नौ परसेंट, उसका डबल हो गया, बस दो बटा नौ, यानी ग्यारह बटा नौ निकाल दीजिए, कुछ टेंशन वाली बात नहीं है, ज़्यादा की बात करेगी, नौ से गया चार, आंसर आएगा फोर्टी फोर, खत्म। कौन सा ऑप्शन है जी? ये रहा डी, डी आपका ऑप्शन हो। क्लियर कहानी है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तेरह पे ही आया भाई अभी तक तो। <laughs> एक व्यक्ति एक निश्चित दूरी आठ घंटे में तय करता है, यदि वह अपनी इतनी कम कर देता है तो आप ये बताइएगा कि एक सौ अच्छा हाँ, आठ घंटे में तय कर सकता था, अगर उन्होंने अपनी स्पीड को इतने परसेंट कम कर दिया तो वह एक सौ बयासी किलोमीटर कम दूरी तय करता है। तो आप मुझे बताइए कि उस व्यक्ति की वास्तविक गति कितनी थी। अब देखिए जरा, स्पीड बराबर क्या होता है भैया? Distance upon time. Time change हुआ दोनों दो, दोनों कंडीशंस में नहीं चेंज हुआ, टाइम कांस्टेंट रहा है, यानी जो स्पीड होगी वही सेम रेशियो कैरी करेगा डिस्टेंस भी। जब टाइम बराबर है, टाइम कांस्टेंट है, तो स्पीड और डिस्टेंस का रेशियो भी बराबर होगा। यानी अगर मैं स्पीड के रेशियो की बात करूं, देखो दो कंडीशन ले रहा हूं, एक ओरिजिनल और एक फाइनल। स्पीड की बात कर रहा हूं, पहले तो ये समझो, एक बात बताइएगा, ये फ्रैक्शन किस किस को पता है? कुछ एलियन लैंग्वेज तो नहीं लगी आपको, पता हो कि ना पता हो? नहीं पता है ना? मुझे पता है आधों को याद नहीं होगी, नहीं पता होगी। तैंतीस पॉइंट तीन तीन परसेंट सब जानते हो, तैंतीस सही एक बटा तीन, और क्लियर कर दिया, एक बटा तीन दस परसेंट जोड़ दिए, यानी अगर मुझे forty three point three three percent निकालना है, यानी मैं एक बटा दस में एक बटा तीन अगर जोड़ दूँगा तो मेरा ये नहीं आ जाएगा क्या? यानी तेरह बटा तीस हो गया जी, ये तेरह बटा तीस हो गया। यानी अगर ओरिजिनल में आपका, अगर ओरिजिनल में आपका ये तीस था, नीचे नीचे सर नीचे, तेरह बटा तीस था, अगर ओरिजिनल तीस था तो तेरह कम हो गया, यानी फाइनल कितना हो गया? सत्रह, तीस सत्रह हो गया भैया, क्योंकि कम करी गई है। अब स्पीड का रेशियो ये है, जब टाइम कांस्टेंट है तो स्पीड डिस्टेंस के प्रोपोर्शनल होती है, डायरेक्टली समानुपाती होती है भाई। तो स्पीड अगर तीस तेरह है तो डिस्टेंस भी आपकी तीस सत्रह ही जाएगी। कितने का डिफरेंस है भाई? तेरह का डिफरेंस है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना कम कहा गया? एक सौ बयासी, यानी तेरह पॉइंट की वैल्यू एक सौ बयासी है। एक पॉइंट निकाल लीजिएगा, तेरह एकम तेरह, तेरह चौके बावन, चौदह, तेरह एकम तेरह, हाँ तेरह, एक, एक पॉइंट की वैल्यू चौदह आ गई। ओरिजिनल में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी है जी इसने? तीस, यानी डिस्टेंस ओरिजिनली कितनी है? तीस पॉइंट की अगर मैं बात कर दूँ आपसे, यानी तीस पॉइंट चौदह गुना तीस चार सौ बीस। स्पीड आपको निकालनी है, टाइम आपको आठ घंटे गिवन है, यानी स्पीड हो जाएगी जी चार सौ बीस बटा आठ, और किसे काटा जाए तो आठ से चार से काट लो, चलो एक बार। चार से गया दो, ये गया एक सौ पाँच, एक सौ पाँच बटा दो, बावन दशमलव पचास किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन में कहीं है? नहीं है। एग्जाम में इतना कॉन्फिडेंट रहना अपने ऊपर कि मुझे इतना आता है, अगर नन ऑफ these option है तो नन ऑफ these he answer होगा। नन ऑफ these की भी की भी वैल्यू उतनी है जितने अलग ऑप्शंस की भी है, यानी ये आपका हो जाएगा none of these answer correct. कहानी क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तेरह हो गए हैं जी। Boat and stream important, boat and stream बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। शुरू में बड़े छोटे छोटे से क्वेश्चन रखे थे, छोटे छोटे टॉपिक के, इन्हें समझो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सुमित धारा के प्रतिकूल बत्तीस किलोमीटर की दूरी आठ घंटे में तय करता है, और पंक्तियों में ये थोड़ा गलत हो गया, डाउन स्ट्रीम अप स्ट्रीम समझ लीजिएगा आप। एक धारा के साथ जा रहा है और एक धारा के विपरीत जा रहा है। धारा के साथ यानी आपका डाउन स्ट्रीम जा रहा है, धारा के साथ जा रहा है, और धारा के विपरीत यानी अप स्ट्रीम जा रहा है। यानी एक बात आपको दो चीजें पता होंगी, एक होता है बी यानी बोट की चाल, नाव की चाल, और एक होता है आपका सी यानी करंट की चाल, धारा की चाल। ठीक है जी, बोट की चाल और करंट की चाल। अब देखो जरा, अगर जो सुमित है rows up stream at distance of 32 kilometre in 8 hours, यानी 32 किलोमीटर 8 घंटे में जाता है। कैसे जा रहा है जी? अप स्ट्रीम। अप स्ट्रीम मैंने आपको बताया धारा के प्रतिकूल, यानी धारे का उल्टा। जब भी अप स्ट्रीम की बात आती है ये आपका होता है बी माइनस सी। क्लियर कहानी? ये आपका होता है बी माइनस सी, चार। भाई बत्तीस किलोमीटर है, आठ घंटे में जा रहा है, यानी चार किलोमीटर प्रति घंटा जा रहा है। अब डाउन स्ट्रीम, डाउन स्ट्रीम इसका एकदम उल्टा, यानी बी प्लस सी। यानी अगर मैं बी प्लस सी की बात करूं आपसे, कितना जा रहा है जी? साठ किलोमीटर जा रहा है पांच घंटे में, यानी बारह हो गया। कैंसिल मार दोगे, बी की वैल्यू निकाल सकते हो, बारह चार सोलह, यानी शांत जल में नाव की चाल आठ किलोमीटर प्रति घंटा आ गई। यही आपसे पूछा गया था कि शांत जल में छिहत्तर किलोमीटर की दूरी को तय करने वाला समय ज्ञात कीजिए। दूरी है, आ, दूरी आपको था, स्पीड आ गई, यानी आपसे टाइम पूछा गया था, तो छिहत्तर बटा आठ मार दो, चार से गया दो, ये गया उन्नीस, उन्नीस बटा दो, यानी नौ दशमलव पांच किलोमीटर प्रति घंटा। खत्म। ठीक है जी, नेक्स्ट। ऐसा टाइप परसेंटेज का पढ़ाते सब है, क्लियर किसी का नहीं होता। Salesman is allowed to get fourteen percent commission. Commission एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बताऊंगा आज, उसे पढ़ लेना पूरा का पूरा, कमीशन में कभी गलती नहीं करोगे, ये मेरी गारंटी। पर पढ़ जरूर लेना, समझ लेना, नहीं समझ में आए तो कमेंट आपके सामने है ही, कमेंट में बता देना, दोबारा दोबारा समझाने की कोशिश करूंगा। देखो जरा, a salesman is allowed to get 14% commission on the sales done by him up to rupees 25,000 and an additional bonus of 1% on the sales exceeding 25,000. If the total earnings of the salesman is 8150, then find the social, oh, total sales done by him. यानी 25,000 तक की बिक्री पर उसे 14% कमीशन मिलेगा। तो सेल्समैन है, 25,000 तक जब भी बिक्री करा के देगा तो उसे 14% कमीशन मिलेगा। जैसे ही वो 25,000 का आंकड़ा क्रॉस कर देगा तो उसे एक परसेंट का बोनस मिलेगा। यानी अगर मैं आपसे बात करूं इसे ऐसे समझिएगा, ये रही जी एक छोटी सी लिमिट, क्लियर हो रहा होगा, विजिबल होगा। पच्चीस हजार है, पच्चीस हजार से पहले जितना भी वो सेल कर ले तो चौदह परसेंट ही कमीशन प्राप्त करेगा। भाई तो चाहे कितना भी जोड़ लगा लेना, पच्चीस हजार तक मैं तो चौदह परसेंट ही दूंगा। हाँ, पच्चीस हजार से ज्यादा ही क्रॉस करेगा, वैसे ही चौदह परसेंट तो भाई तेरा है ही, और एक परसेंट का मैं तुझे बोनस दे दूंगा, यानी से यहां कितना मिलेगा, फिफ्टीन परसेंट, हाँ या ना, फिफ्टीन परसेंट ही कमीशन मिलेगी ही मिलेगी। अब फिफ्टीन परसेंट ही कमीशन मिलेगी, दो तरह की एक विंडोज नहीं बन गई, यानी दो तरह के एक भाग बन गए ना, दो तरह के भाग बन गए। अब जब इस तरह में दो तरह के भाग बन जाते हैं, देखो फिर क्या करते हैं, यहां पर पंद्रह परसेंट कमीशन मिल रहा है, यहां पर चौदह परसेंट कमीशन मिल रहा है। आपको इसे हर कंडीशन में, चाहे दो विंडो बने, चाहे तीन विंडो बने, चाहे चार विंडो बने, दो दो में क्वेश्चन आता है वैसे ज्यादातर, कभी तीन का भी आ जाए तो सेम यही चीज करना। आपको हमेशा इसे इसे बराबर बराबर कमीशन देना है कि भाई पच्चीस हजार तक भी पंद्रह दूंगा, पच्चीस हजार से ऊपर भी पंद्रह ही दूंगा, तो बोनस का चक्कर खत्म कर देना। अब ऊपर की बात करूं, यानी चौदह परसेंट है, एक परसेंट ये एक्स्ट्रा जा रहा था, यानी एक परसेंट आप इसे एक्स्ट्रा दे दो, यानी यहां भी पंद्रह परसेंट कर दो। कहानी समझ में आई या नहीं आई? एक परसेंट एक्स्ट्रा दे दिया गया। अब जरा बात समझो, पच्चीस हजार तक की तो सेल आपको पता है ना भाई, पच्चीस हजार से ऊपर की सेल तो आपको ना पता, पच्चीस हजार की सेल ही आपको पता है कि पच्चीस हजार तक तो एक परसेंट मिलेगा एक्स्ट्रा, यानी पच्चीस हजार तक मैं तुझे एक परसेंट अगर एक्स्ट्रा दे दूं, मैं कितने रुपए एक्स्ट्रा दूंगा, यानी पच्चीस हजार का एक परसेंट, दो जीरो कैंसिल, यानी ढाई सौ रुपए मैं इसे एक्स्ट्रा दूंगा। ये कहानी क्लियर हुई या नहीं हुई? ढाई सौ रुपए एक्स्ट्रा दूंगा। अब मुझे एक बात बताओ, टोटल सेल कितनी होती है भैया? टोटल की वर्ड जब भी आ जाए ना तो हम लोग हमेशा सौ परसेंट ही मानते हैं, कंप्लीट वैल्यू हमेशा सौ परसेंट रहती है, यानी पंद्रह परसेंट जो कमीशन है पहले मिल लेते भैया को आठ हजार एक सौ पचास रुपए, ये तो अर्निंग थी भैया की। अब ढाई सौ रुपया और दोगे तुम इसे, यानी ढाई सौ और डेढ़ सौ चार सौ और आठ हजार पहले, यानी अब इसकी बात करी जाए भाई की मेरी, तो इसे मिलेंगे आठ हजार चार सौ रुपए। क्लियर कहानी? पहले आठ हजार एक सौ पचास थे, ढाई सौ रुपए आपने एक्स्ट्रा क्यों दिए? क्योंकि सर हमें दोनों साइड हम इसे बराबर करना चाह रहे थे। पंद्रह परसेंट की वैल्यू आठ हजार चार सौ है, आपसे पूछी गई है कुल बिक्री टोटल सेल्स, यानी हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आठ हजार चार सौ डिवाइड बाई पंद्रह, सॉरी हाँ सही है, इंटू हंड्रेड कीजिएगा, ये क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, कुछ नहीं करिए भाई। पंद्रह पंजे पिछहत्तर, नौ छः, पंद्रह से काटेंगे डायरेक्ट ये फिफ्टी सिक्स में जाएगा, यानी फिफ्टी सिक्स हो गया और ये हो गया आपका छप्पन हजार। पंद्रह से काटिएगा, ऐसे कभी तीन तीन से मत काटिएगा, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। यानी एक ही ऑप्शन है आपका बी ऑप्शन, ये आपका आंसर। नया कुछ सीखा कमीशन का, कमीशन बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। आजकल जो टाइप ट्रेंड में होते हैं ना परसेंटेज वगैरह में, वो टाइम चला गया यार कि वैसे नॉर्मल क्वेश्चन हो जाते थे, वो भी लाया हूँ मैं आपके साइड में, वो उस पर टेंशन मत लेना, पर वो टाइम चला गया कि अब सिर्फ नॉर्मल क्वेश्चन से हो जाता था। क्लियर कहानी है, आगे चलते हैं भाई।
सिंप्लीफिकेशन, आपको कैसा सिंप्लीफिकेशन तो पढ़ लिया था, जरा ऑप्शन देखना एक बार, गारंटी से देता हूँ कि तुम में से किसी ने नहीं देखे होंगे इस तरह के ऑप्शंस। क्या ऑप्शन है? नॉर्मल ये नहीं रखा कि सिंप्लीफिकेशन में कि भाई बस ये दे दो कि तुम्हारा आंसर ये आ रहा है और खत्म करो इसे, नहीं, कुछ समझाने की बात करी गई है, कुछ कराने की बात करेगी। इस तरह के सिंप्लीफिकेशन आते हैं भाई, तुम लोग मानोगे नहीं, ibps clerk मेंस तक में सिंप्लीफिकेशन आ गया। आसान आया वो अलग बात है, पर ibps clerk के मेंस में भी सिंप्लीफिकेशन आ गया। आज के टाइम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, गुणा भाग तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। आप देखना जरा, 45% ऑफ 80, 80 का 50% 40, 5% 4, यानी 80 का 45% 36। आशा करता हूँ सबको क्लियर हो। 841 की पावर एक बटा दो यानी root eight four eight four one, आठ सौ इकतालीस की पावर एक बटा दो यानी उनतीस का स्क्वायर होता है, ये आ गया आपका 29 प्लस एक्स स्क्वायर। इक्कीस इक्कीस डिवाइड बाय इक्कीस कितना आएगा भाई? एक सौ एक ही तो आएगा, इक्कीस से काट दोगे एक सौ एक ही आएगा, इसके अलावा नहीं आ सकता। कहानी क्लियर। छत्तीस और उनतीस पैंसठ, छत्तीस और तीस बाई छियासठ होता है, घटा दो पैंसठ, एक सौ एक में से पैंसठ गया, यानी एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ गई एक सौ एक माइनस पैंसठ, यानी एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ गई जी आपकी थर्टी सिक्स, यानी एक्स की वैल्यू आ गई आपकी छः। तो ये मत कहना आप लोग कोई कमेंट में लिख देंगे सर माइनस छः भी तो होती है, अरे भाई ऑप्शन के हिसाब से चलो, इतना भी ओवर एक्साइटेड मत हो। ऑप्शन देखिएगा, पहला ऑप्शन है आपका मल्टीपल ऑफ थ्री, क्या छः तीन का मल्टीपल होता है? हाँ जी होता है, यानी ये वाला तो आपका बिल्कुल सही पार्ट। इवन नंबर है? हाँ जी है, इवन नंबर भी होता है। मल्टीपल ऑफ टू, दो का मल्टीपल होता है? हाँ जी दो का मल्टीपल भी होता है, यानी इसमें तीनों गुण मिल गए, यानी तीनों गुण का एक ही ऑप्शन है, ये ऑप्शन आपका सही आंसर। क्लियर कहानी? All A B N C X equal to six, तीनों गुण मिल गए थे इसलिए ये ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जी। हम्म ठीक, देखिए सेवन का क्यूब इंटू टू की पावर सिक्स अपॉन फोर की power cube plus one seventy five, ठीक है। जरा देखना एक मिनट, ऊपर ऊपर से करा सकता हूँ पर थोड़ा आज पहली क्लास है थोड़ा डिटेल में समझाने की कोशिश करूंगा। सेवन का क्यूब सब जानते हो थ्री फोर्टी थ्री है, दो की पावर छः, दो की पावर छः यानी चार का क्यूब, दो की पावर छः यानी चार का क्यूब ये होगा आपका सिक्सटी फोर, ये अब नीचे आ जाएगा यानी ये हो गया आपका सिक्सटी फोर, भाई ये तो पूरा कैंसिल हो गया, कि कुछ कहानी नहीं बनी। अब एक सौ पिछहत्तर परसेंट ऑफ साढ़े तीन सौ, एक सौ पिछहत्तर परसेंट की फ्रैक्शन निकाल सकते हो भाई, सात बटा चार आएगी। साढ़े तीन सौ का अगर आप ये निकालो सात बटा, हाँ पचहत्तर, हाँ ठीक है, सात बटा चार निकालो, थोड़ा बहुत गड़बड़ होएगा इसमें, हाँ एक सौ पिछहत्तर परसेंट सेवन बाई फोर मैं भाई चलो देखता हूँ अभी क्या है, एक सौ पचहत्तर परसेंट हुआ है। हाँ। अगर इसकी फ्रैक्शन में अगर मैं जाऊँ, ये पॉइंट में जाएगा कुछ, अब देखो जरा, हाँ देखिएगा तीन सौ तिरालीस one seventy five percent of three fifty. अब थ्री फिफ्टी का आप एक सौ पचहत्तर परसेंट देखो सात बटा चार कैसे आया, ये हो गया सौ परसेंट प्लस सेवेंटी फाइव परसेंट, सौ परसेंट की फ्रैक्शन एक, पचहत्तर परसेंट की तीन बटा चार, तो डायरेक्ट आ गया आपका सात बटा।
अब देखो जरा, अब साढ़े तीन सौ का एक सौ पचहत्तर परसेंट कहा गया है, और आपसे कहा गया कि एक्स स्क्वायर होगा, एक्स स्क्वायर होगा, ठीक है जी। ये हो गया आपका थ्री फोर्टी थ्री प्लस, ये तो पॉइंट में जाएगा ना भाई, ये तो पॉइंट में जाएगा। अब अगर ये पॉइंट में जाएगा तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करेगा, और यहाँ पर एक्स स्क्वायर नहीं था, इसे गलत कर देना, ये खाली एक्स था भाई यहाँ पर, ये सिर्फ एक्स है। अब ये सिर्फ अगर एक्स होगा तो अगर आप इसे करेंगे तो ये पॉइंट में ही जाएगा। अब अपना ऑप्शन देखो, मल्टीपल ऑफ सेवन, अगर आप इसे काटोगे तो चाहे कुछ भी आ जाए, चाहे कुछ भी पॉइंट में आ जाए, यहाँ पर तो सात का मल्टीपल तो होगा ही होगा, चाहे वो पॉइंट में ही आएगा पर सात का मल्टीपल तो होगा ही होगा, यानी ये वाली बात बिल्कुल सही है। क्या दो का मल्टीपल हो पाएगा? भाई दो का मल्टीपल नहीं हो सकता क्योंकि पॉइंट में जा रहा है, कोई भी चीज़ दो का मल्टीपल पॉइंट में नहीं जाती। बोथ ए एंड बी खत्म, प्राइम नंबर होगा भाई, जब पूरा पॉइंट में ही नंबर जा रहा है तो वो प्राइम नंबर कैसे हो जाएगा? यानी सिर्फ आपका एक ही ऑप्शन होगा, मल्टीपल ऑफ सेवन। तीन सौ तिरालीस यानी सात की पावर तीन होती है, ये सात का मल्टीपल है, चाहे ये पॉइंट में ही जाए, कुछ भी जाएगा पॉइंट में, चाहे एक सौ सेवेंटी फाइव समथिंग कुछ जाएगा, पर ये जाएगा तो सेवन के मल्टीप्लाई में ही, यानी सात का मल्टीपल है, यानी सिर्फ और सिर्फ पहला ही ऑप्शन इसका सही हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, तेईस इंटू ट्वेंटी फोर प्लस तेईस इंटू फोर्टी सेवन माइनस तेईस गुना चौवन। ऑप्शन से ऊपर ऊपर से कर सकते हो, कुछ करने की जरूरत है। देखो तेईस सब में कॉमन है, चौबीस plus forty seven minus fifty four into twenty three, यही तो बन जाएगा। चौवन में सैंतालीस घटेगा सात आएगा, सात में चौबीस जोड़ दोगे, सॉरी ये सत्रह आ जाएगा, सत्रह गुना तेईस आ जाएगा भाई, सात ये माइनस का था, चौबीस माइनस सात सत्रह। अब देखो जरा ऑप्शन देखो, मल्टीपल ऑफ नाइनटीन हो सकता है क्या? उन्नीस का मल्टीपल आएगा सत्रह और तेईस में? कभी नहीं आ पाएगा, उन्नीस खुद एक प्राइम नंबर होता है। क्या ऑड नंबर होगा? Hundred and one percent odd number होगा सर, सात या इक्कीस लास्ट में एक ही आएगा, यानी ये ऑड नंबर जाएगा ही जाएगा। मल्टीपल ऑफ सेवनटीन होगा भैया, सत्रह यही दिख रहा है, यानी मल्टीपल भी सेवनटीन होगा। तो क्या क्या हो गया भाई, एक नहीं आया, बी और सी आ गए, यानी ये वाला ऑप्शन आ गया आपका A equal to both B and C. Clear कहानी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अट्ठारह हो चुके हैं। हाँ परसेंटेज का आसान सा क्वेश्चन, आपने रेवेन्यू का कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो समझ लेना, निर्माण में पढ़ लेना भाई, नहीं पढ़ा है तो। रेवेन्यू के कॉन्सेप्ट में क्या होता है कि बेसिकली जो क्वेश्चन आते थे उससे पहले ये आया करते कि टिकटों की बिक्री में इतना बढ़ा दिया तो भैया बिक्री इतनी बढ़ गई, ज़्यादा टिकट ज़्यादा बेच दी तो बिक्री बढ़ गई। अब इसी तरह का एक क्वेश्चन है कि एक बंदा था, उसने आम बेच रहा था, वो आम की कीमत में बीस परसेंट की वृद्धि कर दी, आम की कीमत में बीस परसेंट की वृद्धि कर दी, यानी अगर मैं कॉस्ट की बात करता हूं बीस परसेंट की वृद्धि करी, यानी एक बटा पांच, यानी ये पांच से छह कर दिया, जिस कारण अब निशांत, एक लड़का है निशांत, वो इतने परसेंट कम आम खरीद पाता है। पहले तो इसकी फ्रैक्शन समझ में आना बहुत छह सही दो बटा तीन, छह तीन अट्ठारह और दो बीस, बीस बटा तीन सौ यानी एक बटा पंद्रह। यानी अगर मैं बात करता हूं ये उसका निशांत वांट्स टू बाय, यानी ये उसका, अब वो इतने कम खरीद पाया, यानी क्वांटिटी अगर मैं बात करता हूं दो बटा तीन था, यानी एक बटा पंद्रह से कम कर पा रहा है, यानी ये हो जाएगा फिफ्टीन और ये हो जाएगा फोर्टीन, यानी ये ओरिजिनली बता रहा है और वो फाइनल बता रहा है। ओरिजिनल में पाँच कॉस्ट थी, बीस परसेंट बढ़ की छह हो गई, ओरिजिनल में पंद्रह आम खरीद पा रहा था, फाइनल में चौदह खरीद पा रहा है। यानी उसने टोटल खर्चे की बात करूँ, अगर पाँच है, एक आम की कीमत अगर पाँच थी, वो पंद्रह खरीद रहा था, यानी पिछहत्तर रुपए खर्च कर रहा होगा। यानी अगर उसमें एक्सपेंडिचर की बात करता हूँ, यानी खर्चे की बात करता हूँ, सेवेंटी फाइव पहले कर रहा था, अब एट्टी फोर करेगा। छह गुना चौदह चौदह गुना छह एट्टी फोर है, सेवेंटी फाइव इंटू एट्टी फोर करेगा। यानी कितना बढ़ा दिया खर्चा भाई, ये नौ का खर्चा बढ़ा दिया, नौ का खर्चा बढ़ा दिया। हमेशा ओरिजिनल पर परसेंटेज निकालते हो, इंटू हंड्रेड, पच्चीस से गया चार, ये गया तीन, तीन से गया तीन, तीन चौक बारह बढ़ा दिया गया है। कौन सा ऑप्शन है? डी ऑप्शन है जी। मोर और लेस, इसका ध्यान रखिएगा, लेस नहीं है, खर्चा बड़ा है, यानी ट्वेल्व परसेंट मोर। क्लियर है? आज का आखिरी क्वेश्चन देखते हैं भाई। हाँ जी, एक मोटर बोट की गति का पानी की धारा से अनुपात पैंतालीस सात है, ठीक है जी। तो नाव धारा के साथ इतने किलोमीटर, सॉरी इतने मिनट में जाती है, तो ज्ञात कीजिए कितने समय में वापस आएगा। देखो जरा, ये आपसे बी और सी की वैल्यू दी गई है कि 45 और 7 है, 45 और 7 के बारे में बात करेगी, यानी जो बोट की चाल है का और करंट की चाल का जो रेशियो है वो 45 अनुपात 7 है, यानी ये आपका 45 रेशियो 7। बी रेशियो सी की बात करेगी। अप स्ट्रीम भी निकाल सकते हो, डाउन स्ट्रीम भी निकाल सकते हो। अप स्ट्रीम निकालोगे जोड़ दे, अप स्ट्रीम निकालोगे घटा देना, डाउन स्ट्रीम निकालोगे जोड़ देना, धारा के साथ धारा के विपरीत, बस। अब देखो नाव धारा के साथ यानी डाउन स्ट्रीम जा रहा है, the boat goes along the current, along the current बोले तो भैया डाउन स्ट्रीम, इसमें कभी कंफ्यूजन मत रखना। डाउन स्ट्रीम का मतलब होता है जो पानी के साथ ही बह गया, पानी के साथ ही बह गया वो। Along the current in six hour twenty minutes in find in how much time it will come back, यानी कम बैक करना चाह रहा है, यानी सेम डिस्टेंस से ट्रेवल करके वापस आएगा। जब कम बैक करना चाह रहा है सेम डिस्टेंस ट्रेवल करके वापस आएगा, यानी अगर मैं बात करूँ 45 और 7, अच्छा देखो यहाँ पे छोटे छोटे से एक्स होते हैं ना, छोटे छोटे से एक्स होते हैं जिन्हें प्यार से एस एफ कहा करते हैं, पैंतालीस साठ एक्स है, छोटे छोटे से एस सी एफ होते हैं। ये हो जाएगा, यानी स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम ही मारना है, कुछ नहीं करना है। 45 और सात बावन एक्स, अगर आप इस एक्स को रखोगे भी नहीं रखोगे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर समझाने के लिए बताओ। बावन एक्स डिस्टेंस ये है, टाइम कितना है भैया, गया कितने बता, छह घंटा बीस मिनट में, यानी छह सही एक बटा तीन, यानी छह तीन अट्ठारह और एक उन्नीस बटा तीन। यानी अगर मुझे डिस्टेंस निकालनी है, अगर मैं डिस्टेंस की बात करूँ, डिस्टेंस कितना हो जाएगा भैया, बावन एक्स इंटू उन्नीस डिवाइड बाई तीन। भाई इतनी डिस्टेंस तो ट्रैवल करी होगी इसने, इतनी डिस्टेंस ट्रेवल करी होगी। अब क्या चाहता है कि वो वापस आना चाहता है। अच्छा एक बात बताइएगा, अगर कोई व्यक्ति डाउन स्ट्रीम गया है, धारा की दिशा में गया है, वापस उसी पॉइंट पे आना चाहता है, तो भैया धारा के विपरीत ही तो आएगा, धारा के विपरीत ही आएगा ना, अप स्ट्रीम ही आना पड़ेगा। अप स्ट्रीम यानी पैंतालीस माइनस सात अड़तीस एक्स करना पड़ेगा उसे, ये स्पीड करनी पड़ेगी, ये अप स्ट्रीम की स्पीड है। अड़तीस एक्स करेगा, डिस्टेंस सेम ट्रेवल कर रहा था, यानी बावन एक्स इंटू नाइनटीन अपॉन तीन कर रहा था, टाइम निकाल दो, खत्म कहानी। क्या कर सकते हैं जी, ये एक्स तो कुछ बचा ही नहीं, ये तो कटना ही था। उन्नीस से गया दो, दो तिया छः, हाँ ये दो से काट दीजिए छब्बीस, ये आ जाएगा आपका छब्बीस बटा तीन, ये आया आपके घंटों में, और कन्वर्ट कीजिएगा ये आ जाएगा आठ घंटा, ये और कन्वर्ट कर लीजिए इसे, ये हो जाएगा आठ सही दो बटा तीन, यानी दो बटा तीन यानी चालीस मिनट, आठ घंटा चालीस खत्म। कौन सा ऑप्शन है ये? तो ये था जी आपका पहला सेशन मॉक टेस्ट का। लगभग डेली, लगभग इसलिए कह रहा हूँ, कभी कभी भाई हो सकता है, वैसे होगा नहीं कभी ऐसा, लगभग डेली आपको ऐसे ही मिनी मॉक मिलते रहेंगे। आज शायद थोड़ा लेवल कम रहेगा, कुछ को लग रहा हो पर कुछ के लिए बहुत अच्छा था, क्योंकि भाई स्पीड वाइज चलते हैं, ऐसे नहीं चलते कि एकदम से ऊपर चले गए तो एकदम से दसवीं सीढ़ी पर नहीं चढ़ा करते। तो ऐसे ही डेली ही आपको अर्थमेटिक के, सिंप्लीफिकेशन के, डीआई के, आ, कल शायद नंबर सीरीज भी मिल जाए, क्वाड्रेटिक भी मिल जाएगी, तो इन सब के डेली डेली आपको मॉक्स मिलते रहेंगे। तो आशा करता हूँ कि आप सब सही रहें, बढ़िया रहें। तो आज के लिए इतना ही था।